जिम जा रहा है बॉडी बनानी है दिसिजन ले लिए ना बॉडी बनाने का तो बस अब एक बाद याद रखना दुनिया इधर की उदर हो जाए पर अब जो सोचा है वो करके दिकाना क्योंकि सिर्फ सपने देखने से बॉडी नहीं बनती दोस्त उसके लिए हर दिन जिम में जाकर पसीना बहाना पड़ता है खुद को जानवा जैसा ट्रीट करना पड़ता है शुरुवात में बहुत दर्द भी होगा पर याद रखना ये दर्द तभी होता है जब तेरी कमजोरी या तेरा शरीर छोड़कर जा रही हो जब पसीना सूप जाएगा तेरा कुन ठंडा पर जाएगा तभी हड़िया आकार लेंगी बेशक ये मैनत तुझे अभी पनिश्मेंट जैसी लगेगी लेकिन इसकी हम्याद तुझे तब पता चलेगी जब तु सौ लोगों मैंसे भी हड़ के दिखेगा और तु जानता है या तुझे रोकने वाला सिर्फ एक ही बंदा है और अगर तुने उस पर जित हासिल कर ली ना तो यहां कोई माइक अला तुझे रोक नहीं पाएगा जानता हो बंदा कौन है हाँ सही पैचाना हो बंदा तु खुद है जब भी सुबह तेरा अलाम बज़ेगा तो मन बोलेगा स्नूस कर दे 10 मिनेट और सोजा कोई फरक न नहीं सुनना इसकी क्योंकि तु अगर इसकी सुनेगा तो जिन्दकी बर कभी बॉडी नहीं बना पाएगा जिसे शेर शिकार की यह उटता है वैसे हलाम बज़ने के बाद तू उटना चाहिए क्योंकि तुझे कैसा दिखना है यह तुझे तेह करना है तू दस लोगों में तो इस मन को याद दिला हुआ तेरे कमजोर लंब है जो आज भी तुझे चूपते है ऐसा हुआ क्यूंकि उस वक्तु कमजोर था पर अब तेरे पास मौका है खुटको फॉलाद बनाने का और अगर तुने यह मौका गवा दिया तो जिन्दगी बर कुछ नहीं कर पाएगा रोज खुटको चलेंज कर जो भी तो आज कर रहा है उससे जाला कल करने की कोशिश कर आज पाच किलो उटा रहा है तो कल दस किलो का टार्गेट रख अर रोज खुटके रिकॉर्ट सोर जब भी जिम में जाएगा तो खुटके दिमाग को ऐसा तयार कर कि जैसे तु जंग म जा रहा है खुटको ऐसा बना कि अब कितनी भी तकलीफ हो कितना भी दर्थ हो मैं पीछे नहीं अटूंगा दर्थ को कभी मत बोलना वाई मी दर्थ को बोलना ट्राइ मी और अपने अंदर के दर्थ को गुस्से को और जुरून को अपने वकाउंस में बाहार निकाल देना और मैं जानता हूँ आप तू पीछे नहीं अटेगा क्योंकि तो एक शेयर है आग लगी हो तो अपने हैर एक भाई के साथ शेयर कर देना और वीडियो अच्छा लगा तो ही वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं हूँ आपका दो विल्पावर स्ट मलते अगले वीडियो में